नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel Jaipur exotic birds info में। तो दोस्तों, आज का जो वीडियो है seed mix के ऊपर वीडियो मैं बना रहा हूँ, seed mix के ऊपर वीडियो होने वाला है। तो दोस्तों, सबसे पहले seed mix क्या है और seed mix हमारे बर्ड्स के लिए क्यों ज़रूरी है, इस बारे में मैं आप लोगों को बता देता हूँ। seed mix हमारे बर्ड्स के लिए इसलिए ज़रूरी है दोस्तों, seeds काफ़ी तरीके की seeds होती हैं। अक्सर हम होता ही है कि हम केवल kangni और बाजरे पे हमारे बर्ड्स को रखते हैं। उस केस में ऐसा होता है कि हमारे बर्ड्स का जो न्यूट्रिशन है वो पूरी तरीके से उनको मिल नहीं पाता है, क्योंकि जो बर्ड होते हैं वाइल्ड में तो काफ़ी सारे seeds खाते हैं, वो अपने इच्छा अनुसार वो seeds खा लेते हैं। लेकिन जब हम उनको रखते हैं, ब्रीड कराते हैं, तो हम वही फूड, जो फूड हम प्रोवाइड कराते हैं वो वही फूड खाते हैं। तो इसके लिए न्यूट्रिशन के लिए अब कई दो, दो दोस्त भाई ये करते हैं कि केवल वो kangni और बाजरे पे कर देते हैं, क्योंकि उनके पास या तो seeds अवेलेबल नहीं होती है या mixseed अवेलेबल होती है तो उसकी कॉस्ट ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से हमारे बर्ड्स की हेल्थ उतनी अच्छी नहीं रहती है। तो दोस्तों, होता यह है कि अब जैसे आप हमारे शहर JAIPUR में ले लीजिए, अगर जो मैं JAIPUR की बात करूँ तो JAIPUR में mixseed मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है, और mixseed मिलती भी है तो क्वालिटी उसमें बहुत अनेक प्रकार की क्वालिटी होती है जिसमें अच्छी क्वालिटी नहीं मिल पाती। अभी आप जैसा मेरी स्क्रीन पे देख रहे हैं, दो तरीके की मैंने सीड रख रखी है, आप लोग जैसे कि डिस्प्ले पे देख रहे होंगे। तो थोड़ा सा मैं पहले फर्स्ट वाली जूम करके आपको दिखाता हूँ कि ये वाली सीड क्या है। दोस्तों, इस सीड को आप देखिए ज़रा ध्यान से, इसमें जो आपको सीड की मात्रा मिलेगी, इसमें kangni का जो रेशो है वो बहुत ज़्यादा होगा, और sunflower seeds मिल जाएगी, बाजरा मिल जाएगा, रेड मिलेट मिल जाएगी जिसे लाल kangni कहते हैं, और ये कुसुमदाना होगा। और मतलब इसमें अगर जो आप रेशो देखेंगे, अगर जो पूरा रेशो देखेंगे तो ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट का रेशो kangni का मिलता है। तो दोस्तों, ऐसी सीड खिलाने से हमारे बर्ड्स को क्या होता है कि हमारे बर्ड्स को प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पाती है, उनका ब्रीडिंग का जो ब्रीडिंग क्लच वगैरह रहता है उस पर भी काफ़ी फ़र्क पड़ता है दोस्तों। उनके फेदर क्वालिटी, उनकी हेल्थ, इस पर काफ़ी ज़्यादा असर पड़ता है। अगर जो हम हमारे बर्ड्स को कुछ इस प्रकार के सीड देंगे तो फ़र्क बहुत ज़्यादा पड़ेगा उनके बर्ड्स की हेल्थ पे। दोस्तों, अब इस सीड के भी अगर जो JAIPUR में हम बात करें तो कोई अस्सी रुपये किलो, कोई नब्बे रुपये किलो स्टोर पे, अगर जो स्टोर से आप परचेस करते हो, होलसेल में ना लेके स्टोर से परचेस करते हो तो ये डेढ़ सौ रुपये किलो, एक सौ अस्सी रुपये किलो, तीन सौ रुपये का पैकेट कुछ इस प्रकार से आपको पेट शॉप पे देखने को मिलती है। दोस्तों, एक दूसरी सीड भी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, जूम करके थोड़ा दिखाता हूँ। दोस्तों, इस जो सीड की क्वालिटी है, एक बार आप इस सीड का मिक्सचर देखिए सबसे पहले तो। अब इस सीड में आपको कितनी प्रकार के seeds देखने को मिलती हैं, और एक आप ये वाली सीड देखिए, दोनों को मैं एक बार आप लोगों को हाथ में लेके दिखाता हूँ।
ये देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं seeds में साफ आपको जाहिर हो रहा है कि seed mix में किसमें कितना ज़्यादा फ़र्क है। तो दोस्तों जो ये वाली सीड है जो बिल्कुल सिंपल सीड आती है, budgies वगैरह के डाल सकते हैं, ये बहुत ही सस्ती मिल जाती है बाज़ार में, आपको नब्बे रुपये किलो, सौ रुपये किलो या पेट शॉप पे आपको डेढ़ सौ रुपये किलो के हिसाब से मिल जाएगी एक पैकेट। लेकिन दोस्तों जो हाई क्वालिटी सीड है ये आपको अब JAIPUR में अवेलेबल हो जाएगी, बहुत ही सस्ते दाम में मिल जाएगी। इस सीड में मैं आपको थोड़ा पास से दिखाना चाहूँगा। इस सीड में सबसे पहले तो आप देखिए sunflower seeds के ही दो वैरायटीज़ डाली हुई है सनफ्लावर में। इसके अलावा आपको इसमें जो वैरायटीज़ आएगी कम से कम भी 20 से 22 किस्म के seed mix इसमें मिलेगी आपको। तो दोस्तों इसमें आपको पम्पकिन सीड भी मिल जाएगी और लौकी के बीज भी मिल जाएंगे। तो ये आप कनूर्स को भी, छोटे कनूर्स को दे सकते हैं, budgies को दे सकते हैं, लव बर्ड्स को दे सकते हैं। budgies को दे, देते वक्त दोस्तों आपको ध्यान ये रखना है कि इसमें आप आधा किलो kangni और मिला लेवे, और अगर जो आप लव बर्ड्स को दे रहे हैं या कॉकटेल को दे रहे हैं तो आप इस सीड को ऐसे दे सकते हैं। तो दोस्तों अगर जो किसी भाई को JAIPUR में सीड की आवश्यकता हो तो वो मेरे से संपर्क कर सकता है, मैं उसको बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में seed mix प्रोवाइड करा दूंगा। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे पास बर्ड्स होते हैं तो अब आप शॉप पे जाते हैं, तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये का एक पैकेट सीड का लेते हैं। तो मैं आपको दोस्तों काफ़ी अच्छी रीज़नेबल प्राइस में seed mix प्रोवाइड करा दूंगा। seed mix की, मेरी seed mix की क्वालिटी आप लोग देख ही रहे हैं कि कितनी अच्छी seed mix क्वालिटी है। तो जिस भी भाई को seed mix चाहिए हो या JAIPUR में जिस भी भाई को seed mix की आवश्यकता हो वो मेरे से संपर्क कर सकता है। मेरे मोबाइल नंबर आपको स्क्रीन पे फ्लैश होता रहेगा। तो जिस भी भाई को सीड चाहिए, एक किलो, दो किलो, पाँच किलो, दस किलो, छोटी क्वांटिटी में भी चाहिए तो उस भाई को छोटी क्वांटिटी में भी मिल जाएगी। जिस किसी भाई को ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए तो उस भाई को ज़्यादा क्वांटिटी में मिल जाएगी। दोस्तों देखिए, मैं सीड से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहा, तो प्राइस का आप लोग ना बोलिएगा कि प्राइस, अ, ज़्यादा है या प्राइस नेगोशिएबल होनी चाहिए, तो इसलिए आप ये लोग ना बोलिएगा। लेकिन आप एक बार सीड की क्वालिटी देखेंगे तो सीड में बहुत ज़्यादा फ़र्क आएगा seed mix में। तो दोस्तों आज का वीडियो बस इतना ही था, आप लोगों को अवेयर कराना था सीड किस प्रकार की होती है और सीड कैसी लेनी चाहिए हमें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर किसी भाई को JAIPUR में आवश्यकता हो सीड की तो वो मुझसे संपर्क कर सकता है। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ।